Hello baccho, kese ho aap? तो एक क्वेश्चन आया शाहीन का, तो इन्होंने पहले लिखा है thanks a lot ma'am, इनका एक क्वेश्चन पे मैंने वीडियो बनाई थी, तो यू आर वेलकम बेटा। Ma'am, just one thing I want to take your opinion, according to you what would be better part, MBBS via education loan और government BDS, as I might not get a government BDS college in my state Jharkhand, but I can't do partial drop because the discontinuation bond is very high, 20 lakhs, and I am middle class. I am very much confused between private BDS and government BDS. Uh, ma'am, passion को एक साइड रख के logically which would be better, ये मैं डिसाइड नहीं कर पा रही, आप थोड़ा गाइड करें, क्योंकि I feel कि मुझे हमेशा से mbbs करना था, but I also accept that जब आप किसी और भी फील्ड में जाके अच्छे से एक्सप्लोर करते हो और उसमें पोटेंशियल आपको दिखता है, then you don't have any regrets later, you start enjoying that field. तो इस बच्ची का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इतना लंबा क्वेश्चन है और बट uh, इसके ऊपर बात करते हैं। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी बेटा, आपके पास neet aspirants के मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं और uh, मैं सोच रही हूँ कि एक combined question and answer session मैं रखूँगी सबके लिए, ताकि आप सबके क्वेश्चन आंसर मैं आंसर कर सकूँ। 20-20 मिनट का सेशन बनाएंगे, क्योंकि बहुत लंबी वीडियोस भी आप बच्चों से <laughs> देखी नहीं जाती हैं, आपका भी टाइम वेस्ट होगा उसमें। तो मैं 20-20 मिनट का कोशिश करूँगी कि आपके क्वेश्चंस लेके उसके ऊपर मैं एक वीडियो में जैसे 4-5 क्वेश्चंस हम डील किया करेंगे कलेक्टिवली, राइट। तो अगर आपको कोई क्वेरीज और भी होंगी तो आप लिखना, तो फिर मैं आपको डील करूँगी। और एक और बात मैंने आप बच्चों आपको बतानी थी कि मैं एज अ डेंटल सर्जन काम कर रही हूँ गवर्नमेंट सेक्टर में विद हिमाचल गवर्नमेंट, और uh, मैंने ये सब फेस देखा है बेटा जो आप लोग अभी इस चीज़ों से गुज़र रहे हो। मुझे भी अगर सही टाइम पे किसी ने गाइड किया होता तो uh, शायद हम भी कुछ और भी बेटर कर सकते थे, बट चलो एनीवेज I am satisfied जो भी है। और ये मेरा जो टोटली जो मैं आप लोगों को सजेशन देती हूँ, ये मेरा बस एक इंटरेक्ट करने का माध्यम है आप लोगों से। और आ, मेरा अपने चैनल को देखो मोनेटाइज करने का भी कोई भी मेरा अपना कोई वो नहीं है कि मैंने इसको फ्यूचर में पैसा कमाना है इस चीज़ से, बस मुझे अच्छा लगता है, मेरी हॉबी है इसलिए करती हूँ। Now coming back to this very important question, तो बेटा तो आपने मेरे को बोला है private BDS via education loan और गवर्नमेंट बीडीएस, ठीक है। और आप झारखंड स्टेट से हैं और पार्शल ड्रॉप कर नहीं सकते क्योंकि डिसकंटिन्यूएशन बड़ा हाई है। और एंड में आपने मेरे को बोला भी ये चीज़ें कि थोड़ा गाइड कर दो क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली से एक बहुत ही अच्छा पॉइंट लिखा आपने।
कि अगर आप किसी भी फील्ड में जाके उसे अच्छे से एक्सप्लोर करते हो तो और उसमें पोटेंशियल दिखाते हो तो ऑब्वियसली आपको कोई भी रिग्रेट्स नहीं होते। तो बेटा सिलसिलेवार बात करते हैं, आपके एक ही क्वेश्चन में चार पांच क्वेश्चंस छुपे हैं, है ना। तो सबसे पहले education loan और आ, से mbbs या फिर Govt BDS, इस पे आते हैं। तो देखो बेटा, mbbs से BDS, जब मैं BDS करने के बाद निकली हूँ अपनी फील्ड में, जब मैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में काम करने आई हूँ, तब मैंने देखी हैं ये चीज़ें कि जो हमारे साथ के मेडिकल ऑफिसर्स mbbs वाले होते हैं तो वो उनमें से कई लोग education loan से करके आए होते हैं, राइट। और education loan की एक चीज़ होती है कि जो education loan होता है आपका, ये आपको आपके स्टडी पीरियड के टाइम नहीं देना होता, ये आपको तब देना होता है जब आप जॉब में लग जाते हो, है ना। तो ये अगर आप कंसिडर, और दूसरा है Govt BDS। देखो बेटा, Govt BDS से भी कर लोगे तो सैचुरेशन तो बहुत है, नहीं मिलने वाली है जॉब्स, ठीक है। उसके बाद भी जब MDS का पेपर क्लियर करोगे तो तब ज़रूर आपको स्टाइपेंड वगैरह मिल जाएगा, ठीक है। उसमें भी बहुत हाई कंपटीशन रहता है। बट education loan से mbbs का एक फ़ायदा है, सर्टनली एक फ़ायदा है कि आपको थोड़ी सी job as compare to BDS थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। और जो mbbs आप करोगे तो उसके बाद एक दिमाग में लेके चलना बात, अगर education loan से mbbs करनी है तो आपको आपके सेकंड या थर्ड ईयर से आपने तैयारी करना शुरू कर देनी है अपनी पीजी की। अपना माइंडसेट रखो कि भाई हमें, हम बाकी बच्चों की तरह नहीं है कि हाँ भाई कई लोग तो पैसे के बल पे, उनके पास पैसा ही पीछे से बहुत है, हम भाई मिडिल क्लास हैं, राइट। हमारे माँ बाप ने और हमने मिलके ये education loan लिया है सर पे, जो कि हमें चुकाना भी है, है ना। तो mbbs की पढ़ाई करनी भी है, थोड़ा बहुत एंजॉयमेंट भी करनी है, लेकिन तैयारी ज़रूर करनी है पीजी की, ताकि जब आप पहला ही पेपर दो अपना माइंड सेट क्लियर करो कि भाई साहब हमने इंटर्नशिप में इतनी तैयारी करनी है कि पहले उसमें गवर्नमेंट पीजी की seat निकालनी है। क्यों निकालनी है, है ना? वो इसलिए निकालनी है क्योंकि गवर्नमेंट पीजी की seat करोगे तो 1 लाख रुपया आप उस टाइम ही कमाना शुरू हो जाओगे, उसमें से आराम से loan भी चुकता हो जाएगा, एमडी भी हो जाएगी, टेंशन भी नहीं रहने वाली है। समझ आ गई बात? तो ये करना है आपने, है ना। तो बाकी दूसरी बात है बच्चे की कि Partial drop नहीं लेना है क्योंकि डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड बहुत ज़्यादा हाई है, 20 लाख रुपए का है, ठीक है। तो ये अब confused हो रहे हैं। पहला पॉइंट मैंने आपका क्लियर कर दिया, प्राइवेट mbbs या Govt BDS में से आपका देखो बॉन्ड, आप Govt BDS को छोड़ोगे तब भी आपका डिसकंटिन्यूएशन बॉन्ड बहुत हाई है, है ना, तो नहीं जाना, राइट। समझ आ गई? education loan अगर लेना है अपना माइंड सेट क्लियर करो कि भैया मुझे क्रैक करना है, है ना। और ये भी नहीं सोच के बैठ जाना फिर कि भाई मैडम ने बोला था क्लियर करना है और अब मेरी पीजी क्लियर नहीं हो रही है। तो थोड़ी सी चीज़ें आप खुद ही अपना दिमाग में भी लानी है ना, थोड़ा अपना दिमाग भी चलाना है कि कैसे करना है, ठीक है। और दूसरी बात क्या आ गई कि लॉजिकली बेटर इन्होंने बहुत ही अच्छा करा है कि आ, किसी भी फील्ड में ज़रूरी नहीं होता है ना। अब एक बात मैं बताती हूँ आपको, mbbs देखो बेटा बहुत लोगों का पैशन रहा है सबको mbbs मिल गई हो, सबके सारे सपने पूरे हो जाएं लाइफ में, ये कभी नहीं होने वाला। ये आप आगे भी देखना, हम कॉलेज में जाते हैं, हम सोचते हैं कि भाई साहब अब हमें ये मिल गया है ना, या फिर हम स्कूल में सोचते हैं जी अब इसकी तरफ अट्रैक्शन होगी, हमने बड़े होके जी इससे शादी करनी, हम पता नहीं क्या क्या सोच लेते हैं। बट ज़िंदगी बहुत डिफरेंट है। आप अभी बेटा सिर्फ स्टार्टिंग फेज़ में हो एक, ठीक है। और हमारे सपने जब हम छोटे छोटे बच्चे, कई बार हम सोचते हैं, मैं तो सोचती थी, कभी मैं सोचती थी मैंने पायलट बनना है, कभी मैं सोचती थी डॉक्टर बन जाऊंगी, कभी मैं सोचती थी पुलिस वाला बन जाऊंगी। पता ही नहीं था हमारी मिडिल क्लास की एक ट्रेजेडी ही यही है। हम लोग फिल्में ही ऐसी देखते हैं कि एक अपने दिमाग में ना एक इमेज बना लेते हैं कि हाँ भाई ये डॉक्टर बनना है, ये बड़ी अच्छी लग रही है साड़ी में, और इसके पास आया अभी साड़ी के ऊपर एप्रन पहनना है, या फिर जो डॉक्टर दूसरा आता है वाइट कोट की ना, एक बड़ी ज़्यादा हमने अहमियत बनाई होती है अपने दिमाग में कि हाँ जी डॉक्टर साहब आप मेरे लिए भगवान समान है ना। तो बट बेटा जब आप फील्ड में उतरते हो ना, और जब हम जब आप सर्विस में आओगे, आपको पता चलेगा कि कोई बच्चा रशिया से करके आया हुआ है mbbs जो आपके साथ काम कर रहा है, राइट, कोई चाइना से करके आया हुआ है, और कोई पेमेंट सीट पे करके आया हुआ है, कोई पैसे देके साउथ से करके आया हुआ है। कोई नहीं पूछता किसी से कि भाई साहब तुमने कहाँ से ली है, है ना। कोई पैसे के बल पे जो भी बना हुआ है, कोई उससे पूछेगा नहीं कि आपने कहाँ से की है mbbs, क्योंकि अल्टीमेटली वो भी नौकरी कर रहा है, तुम भी नौकरी कर रहे हो। ये तुम्हें ही पता है कि तुम्हारे स्ट्रगल करके तुम चार पांच बार neet का पेपर दे के और भैया रात रात पढ़ के तुम बने हो, है ना, और दूसरा बंदा जी पैसे के बल पे बना हुआ है। तो बेटा ये सोसाइटी की चीज़ें ये ऐसे ही रहने वाली है। अब आपको खुद एक चीज़ डिसाइड करनी है कि आपने करना क्या है, कि बेसिक आपका पैशन वो है कि आपको पैसा कमाना है, जैसे आपने बेटा पूछा है मेरे से, तो बेटा इसमें आपको एक बैलेंस सोच लेके चलना पड़ेगा। जो ये education loan वाला मैंने आपको बात बताया वो तभी जाना है आपने। दूसरी बात है, आपका सपना था mbbs बनने का, ज़िंदगी में सारे सपने पूरे हो जाएं ज़रूरी नहीं होता है, तो इसलिए अपने आयाम खुले रखो। आप अगर मटीरियल्स बच्चे हो, मेरिट वाले बच्चे हो, तो आप किसी भी फील्ड में जाओगे बेटा आप वहाँ पे एक्सेल करोगे। तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा आप आ, वो जो पॉसिबिलिटीज़ हैं उनको भी आप एक्सप्लोर करिए, क्योंकि जो एक बच्चा जिसने मन से सोचा होता है ना कि मैंने तो बस डॉक्टर ही बनना है, उसको तो भाई साहब अगर उसका पैशन है तो जब तक उसके नाम के आगे डॉक्टर नहीं लगा ना, उसको नहीं आने वाला चैन, या फिर उसको चैन तभी आएगा अगर वो किसी डॉक्टर से ज़्यादा कमाएगा, ठीक है। तो मैं आपको असलियत बताती हूँ कि आप बहुत सारी फील्ड्स हैं जहाँ की हमसे ज़्यादा कमा रहे हैं लोग, है ना, हम लोग नहीं कमा पाते उतना, बट एक सेटिस्फेक्शन लेवल होता है। डॉक्टरी फील्ड में एक चीज़ है जी, मिडिल क्लास के बच्चों के बड़ा अच्छा लगता है जब कोई पेशेंट हमें आके बोल देता है कि डॉक्टर साहब आपने मैं मतलब आपने मेरा इतना अच्छा काम कर दिया कि बस आप इसीलिए डॉक्टर को कहते हैं कि आप भगवान का रूप है, है ना। बहुत बड़ी बात हो जाती है किसी भी डॉक्टर के लिए सुनना। और जब आप अपने पेशेंट को मतलब किसी भी चीज़ से एलिविएट कर देते हो, चाहे आप डेंटिस्ट्री फील्ड में हो, चाहे आप mbbs हो, चाहे बीएमएस हो, तो जिस पेशेंट को आपने उसके दर्द से निजात दिला दी तो उसके लिए बस आप ही आप हो। बस ये एक जॉब सेटिस्फेक्शन है जो किसी और फील्ड में नहीं मिलने वाली आपको। बस एक जो पेशेंट आपकी जेन्युइनली रिस्पेक्ट करेंगे ना, तो वो चीज़ इसमें है पेशे में बस, है ना। बाकी देखो मिडिल क्लास फैमिली के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है कि आपको अगली बाकी चीज़ें भी आपको एक्सप्लोर करने की पड़ेंगी, जहाँ पे जॉब्स ज़्यादा हैं। आपको ये मान के चलना पड़ेगा सैचुरेशन आज से छः सात सालों बाद mbbs में आने वाली है। जैसे कि बीडीएस में सैचुरेशन आ चुकी है, mbbs में भी आ जाएगी, है ना। बट सर्वाइव वही करेगा, फिटेस्ट वो होता है ना, survival of the fittest, Darwin की थ्योरी, बस वही है जो आप पढ़ते हो प्लस टू में, लाइफ भी वही है। यहाँ वही सर्वाइव करेगा जो फिट फिटेस्ट है ना, जिसमें वो वाली इंस्टिंक्ट है कि हाँ भाई मुझे करना है। मैंने हिमाचल के एक बहुत ही फेमस एक इन्फ्लुएंसर भी हैं और हिमाचल की एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है ओशीन शर्मा। पहला सपना उनका डॉक्टर बनने का था, डॉक्टर नहीं बन पाए, क्लियर नहीं कर पाए अपना एग्ज़ाम, ठीक है। बाद में अपने चले गए वो अपना इसमें साइंस वाली फील्ड से ही उन्होंने केमिस्ट्री में शायद या जोलॉजी में जो भी उन्होंने एमएससी वगैरह करा, उसके बाद उन्होंने एचएस का एग्ज़ाम वगैरह क्रैक कर लिया। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे। बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो कि अपनी फील्ड चेंज कर देते हैं। mbbs की मैं बात कर लूँ, आप सोच के तो ये जाते हो ना बेटा कि वहाँ पे सर्जरीज करोगे, ये करोगे, वो करोगे, और जब आप पीजी के लिए स्पेशलाइजेशन करने जाते हो, सबसे मेन ब्रांच पता कौन सी चूज़ करते हैं जो टॉप टॉपर्स होते हैं mbbs के पीजी में? रेडियोलॉजी, जिसमें आप अल्ट्रासाउंड्स करते हो या फिर आप सीटीज़ करते हो या एमआरआईज करते हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा पैसा इसमें है, है ना। तो मतलब मैं नहीं कह रही कि वो गलत है, हमें क्योंकि अच्छे डायग्नोस्टिक डॉक्टर्स की भी बहुत ज़रूरत है, है ना। बट फिर उसमें वो वाले स्टूडेंट्स ये भी देखते हैं कि इसमें वर्क लाइफ बैलेंस है कि सुबह चले जाओ और फिर शाम तक आप लोग फ्री हो जाते हो और फिर रात की लाइफ है आपकी। स्ट्रगल्स हैं mbbs डॉक्टर्स के। मेरे अपने हस्बैंड हैं, इन्होंने अपना देखिए फाइव सिक्स टाइम्स इन्होंने ड्रॉप किया है। एंड इनकी जब ट्वेंटी फाइव एज उस टाइम हमारी रहती थी, हमारे जो पी एम टीज़ होते थे एच पी के, तो लास्ट वाले अटैम्प्ट में इनका क्लियर हुआ है। बट now is happy, उनका पैशन ही भाई भाई साहब ये है पेशेंट्स को अटेंड करना है, उनको मज़ा आता है इसमें। He is not interested in family life, ठीक है, उनको नहीं अच्छा लगता। उनको जैसे ही पेशेंट की कॉल आती है वो भागे भागे पहुँच जाते हैं हॉस्पिटल में, जहाँ पे हम अभी पोस्टेड हैं, तो वहाँ पे एक ही डॉक्टर mbbs, एक मैं हूँ डेंटल की, राइट। तो वो यहाँ पे अकेले अपनी सर्विस दे रहे हैं, बल्कि यहाँ पे कोई और भी डॉक्टर आए थे यंग कोई पास आउट, बट वो नहीं, उनको नहीं अच्छा लगा कि हाँ भाई यहाँ पे डे नाइट ड्यूटीज़ देनी पड़ती हैं। बट वो सब इंटरेस्ट की बातें हैं, nobody is right in that, in that वो ना, uh, सबका माइंडसेट है अलग, है ना, सबकी अपनी प्रायोरिटीज़ हैं। तो uh, बाकी तो देखो बेटा मैंने आपको काफ़ी गाइडेंस दे दी है, तो आप थोड़ी अपनी जॉब भी एक्सप्लोर कीजिए कि जहाँ आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हों। अपना ही एग्जांपल एक और दे देती हूँ मैं आपको। जब मैंने बीडीएस में ये करा था तो हमारा भी बीडीएस के बाद पीजी का एग्ज़ाम होता है, बहुत ही टफ हो जाता है, कंपटीशन ही बड़ा टफ है जी एमडीएस का, गवर्नमेंट सीटें हैं ही बड़ी कम है, इतना इतना पढ़ने के बाद भी मेरा नहीं निकला था। तो एक टाइम पे मेरे डैडी ने बोला था कि कोई बात नहीं, हम education loan लेके आपका प्राइवेट में करवा देंगे।
तो प्राइवेट में उस टाइम आज से मैं कितने साल पहले की बात कर रही हूँ, पंद्रह साल पहले की बात पीजी के लिए। तो हमारे एमडीएस की फ़ीस उस टाइम थी मेरे ख्याल से पंद्रह लाख के आसपास ना, तीन सालों का आना था इतना खर्चा। तो जी मैंने बड़ा अपने दिमाग में सोचा क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ, बट मेरे दिमाग में आ गया कि नहीं भाई मैं नहीं इतना पैसा अपने माँ बाप का खर्च करवा सकती, मुझे नहीं लेना है लोन, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जब मैंने अपने कॉलेज में इतनी पढ़ाई की है, मैं टॉपर रही हूँ, तो मुझे अभी कमाना है। मैंने स्ट्रगल किया वहाँ पे, है ना, अपने दिमाग में सोचा कि हाँ भाई गवर्नमेंट सर्विस जब भी निकले मेरे को एग्ज़ाम क्लियर करना है, तो मैं तैयारी करती रही उसमें। तो मैं साथ में सर्विस भी कर रही थी। पहला कमीशन निकला था हमारा गवर्नमेंट सर्विस का, नहीं हुआ क्लियर मेरे से। हिम्मत नहीं हारनी, बट आपका काम है जी कर्म करना, ठीक है। सेकंड मेरा एग्ज़ाम निकला गवर्नमेंट सर्विस का, क्लियर हो गया। तो बेटा ये एक लाइफ है, लाइफ एक जर्नी है। और इवन जब तक मेरा क्लियर नहीं हुआ था तो मैं प्राइवेट सेक्टर में मेहनत कर रही थी, अपना कमा रही थी अच्छे से, परसेंटेज बेसिस पे बहुत बढ़िया कमा रही थी। बल्कि गवर्नमेंट सर्विस में आके मेरी सैलरी कम हो गई थी और प्राइवेट में बढ़िया से चल रहा था। तो कुछ डिसीजंस आपको सोचने पड़ते हैं कि आपको क्या, आपका ड्रीम इंपॉर्टेंट है या आपका एम इन लाइफ इंपॉर्टेंट है। अगर असली मकसद पैसा कमाना है तो फिर आप एक्सप्लोर करिए अदर फील्ड्स भी, है ना। फिर आप इसमें मत आओ कि इस, इसमें सैचुरेशन आ जाएगा, आप सोचोगे कल को कि यार इतनी पढ़ाई भी की, सब कुछ किया, अब अब क्या करें, अब जॉब नहीं मिल रही है। तो वो फ्रस्ट्रेशन लेवल एक अलग ही होता है कि दुनिया के लिए तो आप डॉक्टर साहब हो, वो डॉक्टर साहब तो अर्न कर लिया, बट क्या करें, घर में दिमाग में चल रहा होता है डॉक्टर साहब बन के भी घर में बैठे हैं, राइट। तो फिर या तो उसमें स्ट्रीम चेंज करने का अपने दिमाग में पहले रख लो कि हाँ भी हमने अपना ड्रीम पूरा करना है, डॉक्टर बनना है, बट उसके बाद हम अपना रेडी रहेंगे स्ट्रीम चेंज करने के लिए, राइट। तो मिडिल क्लास के बच्चों को बहुत कुछ सोचना पड़ता है। इसके अलावा भी कोई चीज़ें पूछनी हो तो पूछना बेटा। आई थिंक आई होप कि आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिला हो। एंड Har Har Mahadev, JAI SHREE RAM, BHAGWAN SABKA BHALA KARE।